हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel CrazyGyaan पर। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही बढ़िया ऐप्स का रिव्यू लेकर आया हूं। इनफैक्ट एक नहीं दो ऐप का रिव्यू लेकर आया हूं जो काफ़ी बढ़िया है। ना केवल वो आपके मोबाइल फ़ोन से जंक को साफ़ करते हैं, बल्कि आपके मोबाइल फ़ोन को फास्ट और आपकी जो बची हुई मेमोरी को जो मिलके ख़राब कर रहे हैं, जो मेमोरी को ख़राब करते हैं, मतलब कि जो आपकी मेमोरी पर बैठ गए हैं और आपको पता भी नहीं है कि आपके फ़ोन में वो वो चीज़ें हैं भी। तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैं आप लोगों के लिए एक एक ऐसे दो ऐपों का सजेस्ट लाया हूँ आप लोगों के लिए जो आपके काफ़ी काम में आएंगी। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ी सी डिटेल में आपको बता देता हूँ कि कभी-कभी क्या होता है कि हमें पता नहीं होता कि हमारे पास कोई गाना है। मान के चलिए हम गाना डाउनलोड कर रहे हैं और वो हमें पता नहीं कि हमारे फ़ोन में वो गाना पहले ही से अवेलेबल है और उसे हम डाउनलोड कर लेते हैं। ऐसे में क्या होता है, वो गाना दो-दो हो जाता है और हमें पता ही नहीं चलता और हमारे फ़ोन की स्टोरेज भी ख़राब होती है और एक जंक भी उससे बन जाता है। और कभी-कभी क्या होता है कि हम फ़ोटो वगैरह डाउनलोड करते हैं या खींचते हैं तो कभी-कभी एक जैसी दो-दो फ़ोटो आ जाती हैं, डाउनलोड कर लेते हैं या फिर खींच लेते हैं और हमें पता ही नहीं होता इसके बारे में। या कभी-कभी क्या होता है कि हम एप्लीकेशनों को जब बैकअप करते हैं तो आ, हमें पता नहीं चलता कि ये एप्लीकेशन पहले भी हमने बैकअप कर रखी थी या नहीं, तो उसके चक्कर में एक से दो या दो से तीन एप्लीकेशन हमारे फ़ोन में रह जाती है। और कभी-कभी क्या होता है कि आ, हमने अपने फ़ोन से चीज़ें तो डिलीट मार दी होती है। मान के चलिए हमने अपने फ़ोन में हमने कुछ फ़ोटो या फाइल्स या कोई एप्लीकेशन या कोई मूवीज़ हमने डिलीट मार दी, लेकिन उसका कुछ बचा हुआ पार्ट हमारे फ़ोन में हमेशा ज़िंदा रहता है, हमारे फ़ोन में रहता ही है और जंक बन के हमारे फ़ोन को स्लो पर स्लो करता जाता है। तो ऐसे में वो हमें कभी नहीं दिखता, हम उसे सर्च भी करना चाहें मैनुअली तो हमें कभी पता नहीं चलेगा कि वो चीज़ें हमारे फ़ोन में ही हैं। लेकिन इस ऐप्स की मदद से आप अपने फ़ोन को ना केवल फास्ट बना सकते हो बल्कि उन डुप्लीकेट फाइलों को ढूंढ भी सकते हो और उन्हें डिलीट भी मार सकते हो। तो इसी को ध्यान में रखते हुए मैं आज आपके लिए ऐसे दो एप्लीकेशनों का सजेशन लाया हूँ जो आपके काफ़ी काम में आएगी। पहली एप्लीकेशन का नाम है duplicate file fixer. जी हाँ, बिल्कुल सही सुना, ये काफ़ी फास्ट काम करता है और काफ़ी अच्छा है। यूँ तो प्ले स्टोर पे आपको ढेरों सारे इस जैसी एप्लीकेशनें मिल जाएंगी, लेकिन ये जो दो एप्लीकेशन मैं आपके लिए लाया हूँ दोनों अलग-अलग तरीके से काम करते हैं और बेहतरीन काम करते हैं, फास्ट हैं और बड़ा परफेक्ट काम करते हैं। तो चलिए इन ऐपों का रिव्यू देख लेते हैं। ये दोनों एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, इनका कोई चार्ज नहीं है और इन पे ऐड वगैरह भी नहीं आते हैं। तो सबसे बढ़िया बात यही है। तो चलिए हम पहले ऐप का रिव्यू देख लेते हैं कि किस तरह से काम करता है। पहले एप्लीकेशन का नाम है duplicate file fixer. आप इसका नाम पढ़ सकते हैं, ये देख लीजिए, duplicate file fixer नाम है। और इसको ये काफ़ी फास्ट है, पहले वाली एप्लीकेशन से काफ़ी फास्ट है। जैसे कि मान के चलिए मैं स्कैन ऑडियो करता हूँ, मेरे को नहीं पता कि मेरी ऑडियो में कौन-कौन से गाने डबल डबल हैं जो मेरी मेमोरी को ख़राब कर रहे हैं। तो चलिए मैं ऑडियो को स्कैन करता हूँ, देखता हूँ कोई गाना है मेरे फ़ोन में डबल डबल।
स्कैन कर दिया और ये काफ़ी फास्ट काम कर देता है। ये देख लीजिए काफ़ी फास्ट इसने काम करा। उसने मुझे बता दिया कि ये जो गाना है, ये जो पहला गाना है, ये आपके पास दो दो पड़े हुए हैं। देखिए सेम एमबी में पड़ा है, four point seven M B, four point seven M B, ये मेरे पास दो दो हैं। तो इसको मैं चाहूँ तो यहाँ से डिलीट भी मार सकता हूँ। तो ठीक है, अब हम उसको देखते हैं, आ, पिक्चर्स को देखते हैं स्कैन करके कि मेरे पास कोई पिक्चर्स डबल डबल तो नहीं है। तो मैंने स्कैन किया और ये फटाफट से इसने मुझे दिखा दिया कि ये पिक्चर जो है ये डबल डबल है। जिस पे भी राइट का निशान आ रहा है ना, वो दिखा रहा है कि डबल है, इसे आप डिलीट मार दो। ये फ़ोटो भी मेरे पास डबल है और ये कोई फ़ोटो है ये भी मेरे पास डबल है और ये कोई फ़ोटो है वो भी मेरे पास डबल है, ये भी डबल है। तो इससे मुझे भी पता चल गया कि मेरे पास इतनी सारी फ़ोटो डबल है और मैं इसे आराम से यहाँ से डिलीट मार सकता हूँ। इनके दूसरे एक मेरे पास सेफ रहेगा और जो दूसरा डबल हो चुका है वो अपने आप ही डिलीट लग जाएगा। तो चलिए और भी हम चीज़ें देखते हैं, डॉक्यूमेंट को स्कैन करके देखते हैं, डॉक्यूमेंट में कोई फ़ाइल तो डबल नहीं है हमारे पास। चलिए डॉक्यूमेंट मेरे पास फाइल है, ये देख लीजिए ये डॉक्यूमेंट की कोई फ़ाइल है, ये भी मेरे पास डबल है। और जब इसे आप फुल स्कैन करते हैं ना, नीचे आप देख सकते हैं फुल स्कैन का, इसका मतलब होता है सारी फाइलों को ये एक साथ स्कैन कर लेगा और आपको बता देगा। देखिए फुल स्कैन भी ये काफ़ी तेज़ी के साथ कर लेता है, काफ़ी फास्ट है इसका प्रोसेस। ये देख लीजिए इसने चुटकियों में मुझे बता दिया कौन-कौन सी फाइल मेरे पास डबल है। ये देख लीजिए बहुत सारी फाइलें मेरे पास डबल हैं और मैं इन्हें यहीं से डिलीट मार सकता हूँ। और यकीन मानिए मुझे खुद नहीं पता था कि ये फाइलें मेरे पास डबल डबल हैं। तो इस तरीके से आप इन फाइलों को डिलीट मार सकते हैं। तो चलिए, तो ये एप्लीकेशन भी आप लोगों के लिए उतनी ही इंपॉर्टेंट होगी जितनी आ, आपके फ़ोन में कोई अदर एप्लीकेशन इंपॉर्टेंट है, जैसे व्हाट्सएप, फेसबुक आप चलाते हैं ना, तो इसी तरह ये भी एप्लीकेशन अपने फ़ोन में रख लीजिए और काफ़ी काम में आएगी आपके फ़ोनों को फास्ट बनाने के लिए, जंक डिलीट मारने के लिए, और आपको जो पता भी नहीं है कि आपके फ़ोन में जो फाइलें इंस्टॉल हैं उसको भी डिलीट ये मार देगी। तो ये था पहला ऐप का रिव्यू। और दूसरा ऐप इससे भी बेहतरीन काम कर रहा है, वो थोड़ा धीरे काम करता है। धीरे का मतलब ये है कि टाइम लेता है थोड़ा काम करने में, उसको थोड़ा टाइम चाहिए होता है, लेकिन वो रिजल्ट काफ़ी परफेक्ट देता है। इसका नाम है सर्च डुप्लीकेट फाइल। इसे भी आप प्ले स्टोर से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। इन दोनों ऐप का मैं लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि ये देख लीजिए, ये इंटरनल और एसडी कार्ड दोनों को स्कैन करने का नीचे आप देख सकते हैं ऑप्शन दे रहा है। ये हरे रंग का लोगो है, स्कैन करने का ऑप्शन दे रहा है। आप चाहे तो इसे एसडी कार्ड को स्कैन कर सकते हैं या फ़ोन को स्कैन कर सकते हैं या दोनों को स्कैन कर सकते हैं। ये देख लीजिए दोनों ही ऑप्शंस पे दे रहा है, जिस मर्जी को स्कैन करना हो आप स्कैन कर सकते हैं। जैसे कि मैं मान के चलिए कुछ फाइलों को स्कैन कर लेना चाहता हूँ, ठीक है, इनको मैं स्कैन नहीं करूँगा, ठीक है, इनको मैं स्कैन नहीं करूँगा का, क्योंकि काफ़ी टाइम लगेगा इन्हें स्कैन करने में। तो मैं आपको दिखाने के लिए सिर्फ डाउनलोड के फाइल को स्कैन कर रहा हूँ कि देखता हूँ डाउनलोड के फाइल में कितनी सारी मैंने फाइलें डुप्लीकेट डाउनलोड कर रखी हैं, डुप्लीकेट है मेरे पास। तो ये थोड़ा टाइम लेता है, टाइम का मतलब यहाँ है कि परफेक्ट काम करता है ये।
ये देख लीजिए फ़ाइलों को स्कैन करना इसने स्टार्ट कर दिया है। पहले तो ये फाइलें स्कैन करता है, उसके बाद ये बताता है कौन सी फाइलों में कौन-कौन सा डुप्लीकेट फ़ाइल कितना कचरा मेरे फ़ोन में जमा हो चुका है। तो ये देख लीजिए इसने भी काफ़ी तेज़ी के साथ काम कर लिया, क्योंकि हम एक ही फ़ाइल को स्कैन कर रहे हैं अभी। अभी सारी को हम स्कैन करते हैं तो काफ़ी टाइम लेता है और ये काफ़ी बेहतरीन काम करता है। जब आप इसका यूज़ करेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा। ये देख लीजिए मेरे फ़ोन में कितनी सारी फाइलें, तकरीबन ये मुझे नीचे बता भी रहा है, अगर आपको नीचे दिख रहा हो यहाँ पर 412 फाइलें मेरे को ये बता रहा है कि आपके पास डुप्लीकेट्स हैं। और एक सौ सत्ताईस एम बी, एक सौ सत्ताईस एम बी ये देख लीजिए नीचे, ये मेरी ख़राब कर रहे हैं। तो इस तरह से मैं अपनी एक सौ सत्ताईस एम बी को रिकवर कर सकता हूँ मेरे फ़ोन में। एक सौ सत्ताईस एम बी आप जानते हैं एक फ़ोन के लिए कितना इंपॉर्टेंट रहता है। ये सब कुछ डिलीट मार देता है, सब कुछ एवरीथिंग। ये नीचे आप डिलीट का ऑप्शन देख रहे होंगे, इसको जैसे ही मैं टैप करूँगा यहाँ से मेरी सारी चीज़ें डिलीट मार देगा, जितनी भी डुप्लीकेट डाटा मेरे फ़ोन में पड़ा हो। तो इसका यूज़ आप कर सकते हैं अपने फ़ोन को फास्ट बनाने के लिए भी और अपने फ़ोन से डुप्लीकेट फाइलों को डिलीट मारने के लिए भी, जो आपको पता ही नहीं होती कि गलती से आपने कभी डाउनलोड कर ली होती है उन, या फिर कभी इन फाइलों को डिलीट मारा होता है तो उनका बचा हुआ पार्ट अपने फ़ोन में रह ही जाता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इन्हीं तरह की टिप्स और ट्रिक्स के लिए जो आपके काफ़ी काम में आती रहती हैं। Thank you.